नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज इस वीडियो में आप लोग दोस्तों सीख पाएंगे कि अगर आप लोग अपने घर पर White Cement को अप्लाई करता है और White Cement अप्लाई हो जाने के बाद एक चीज़ का ध्यान देना कि ज़्यादातर दोस्तों 70% घरों पर White Cement लगाने के बाद पापड़ी बन के White Cement झड़ जाता है और सिर्फ 30% घर पर White Cement लगाने के बाद दीवार इस तरह से दोस्तों बहुत ज़्यादा स्मूथ होता है, जितना भी हाथ ऐसे करेंगे कुछ भी नहीं होगा और पापड़ी बन के निखरेगा नहीं। अब सवाल है कि भैया आखिर वो तरीका है क्या जिस तरीका से हम लोग अपनी दीवारों को White Cement अप्लाई कर देंगे लेकिन कुछ भी फर्क नहीं होगा, बल्कि हमारी दीवार एक अच्छा बेस रेडी हो जाएगा और पेंट का जितना लाइफ है वो सही तरह से खड़ी उतरेगा। चाहे 4 साल 5 साल बीत जाने के बाद भी हमारी White Cement वैसे का वैसे रहेगा, कुछ भी नहीं होगा। लेकिन हमें वो प्रोसेस क्या है वो हमें बताए। इसलिए दोस्तों अगर आपको अपने घर पर White Cement करने के बाद पैसा को अगर बर्बाद नहीं करना है तो आप बिल्कुल भी सही वीडियो पर आ चुका है। इस वीडियो पर दोस्तों आप लोग एक प्रॉपर तरीका से White Cement किस तरह से लगाना है ताकि आपका घर पर White Cement पापड़ी बन के ना झरे। देखिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि White Cement जो होता है ना, White Cement दोस्तों जो हमारा ब्लैक सीमेंट होता है लाइक अल्ट्राटेक, डालमिया, एसीसी जो सीमेंट होता है ना, उस सीमेंट का ही दोस्तों एक मिश्रण होता है। यानी कि White Cement में जितना गुण होता है वो हमारे ग्रे सीमेंट पर भी दोस्तों सेम कैटेगरी में ही आता है। तो और जो हमारा एसीसी डालमिया सीमेंट होता है वो इस सीमेंट दोस्तों हम लोग कंक्रीट पर या फिर मसाला पर जब मिक्सिंग करता है तो पकड़ में कब होता है दोस्तों मालूम है? जब उस पर प्रॉपर तरीका से क्यूरिंग हो, तराई हो, पानी का छिड़काव हो मसाला में। सेम केस दोस्तों White Cement पर भी हम लोग White Cement को पेंट समझकर तो अप्लाई कर देता है, लेकिन सोचता है कि भैया ये तो पेंट है, इस पर पानी डालने का आखिर जरूरत ही क्या है। दोस्त ये बिल्कुल भी गलत है। White Cement को एक सही डायरेक्शन पर, एक सही गाइड पर अगर आप लोग पानी का छिड़काव नहीं करेंगे तो जाहिर सी बात दोस्तों आपका White Cement पापड़ी बन के निखरेगा और हाथ को ऐसे करने से भी हाथों पर आएगा। तो सबसे पहले बता दूं White Cement लगाने का तरीका जान लो दोस्तों, कैसे लगाना है। आपको बाजार से White Cement लेके आना है, चाहे आप लोग जो भी White Cement लेके आइए। फिर ये आपका प्लास्टर का दीवार है, ठीक है, इसी से आपका शुरू होगा। इस प्लास्टर को, दीवार को अच्छे से पानी से दोस्तों, हो सके तो एक दिन पहले दीवार को भिगो दे, एक अच्छा रिजल्ट के लिए दोस्तों। हो सके तो एक दिन आगे पहले भिगो दे, तो देखना कि अब आपका जो दीवार है वो गीला गीला थोड़ा थोड़ा रहेगा।
यानी कि अगर आपकी दीवार और भी ज़्यादा सूखा है, फिर जिस वक्त आप लोग White Cement का अप्लाई करेंगे उस टाइम ही White Cement को थोड़ा पानी का छिड़काव कर दे, ठीक है। आप पानी को छिड़काव करने के बाद दोस्तों आपको करना है क्या, White Cement अप्लाई करना है दीवारों पर। आपने पानी का छिड़काव कर दिया, दीवार आपका गीला है और आपको White Cement अप्लाई करना है। और एक चीज दोस्तों, जब भी White Cement अप्लाई करे, चाहे अंदर हो या फिर बाहर हो, उस पर डीडीएल का फेविकॉल मिक्स करना जरूरी होता है भाई। पेंटर ये आपको नहीं कहेगा कि भैया डीडीएल का फेविकॉल जरूरी है, यहाँ तक कि White Cement का बैग पर भी तो नहीं लिखा है कि White Cement में डीडीएल का फेविकॉल जरूरी है। दोस्तों हमने ऐसे 100 घरों पर White Cement का काम किया है दोस्तों। जिस घर पर White Cement पर डीडीएल का फेविकॉल मिक्स किया उस घर पर एक तो ऐसे करने से कुछ भी हाथों में नहीं आएगा और ऊपर से आपका प्लास्टर और White Cement के बीच में एक अच्छा बॉन्डिंग हो जाएगा, पापड़ी बनने का झंझट नहीं है। तो हमने डीडीएल का फेविकॉल सही एक रेशियो पर मिक्स कर दिया है। करने के बाद दीवार को White Cement पहला कोट कर दिया है। करने के बाद याद रखना, एक दिन छोड़कर अगले दिन आके फिर से उस White Cement वाले दीवार को पानी का छिड़काव करो, अच्छे से पानी से भिगो दो। अब आप लोग कहेंगे कि भैया पेंट हमने White Cement का कर दिया है, फिर पानी से भिगोने का क्या जरूरत है? जरूरत है दोस्त, पानी से भिगोने से आपका जो White Cement है उसका पकड़ धीरे धीरे और भी ज़्यादा मजबूती होगा। फिर क्या करना है, फिर आपको डबल कोट करना है। सेम प्रोसेस, पानी से भिगोने के बाद आपको वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल करके दो कोट White Cement कर देना है। White Cement दो कोट करने के बाद अब आपका काम फिनिशिंग नहीं हुआ है, आपको करना क्या है, आप घर चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं, फिर नेक्स्ट डे अगले दिन फिर आइए, आके जिस दीवार पर आपने White Cement को अप्लाई किया है उस पर क्या करना है, पानी का तराई करना है दोस्तों, पानी का छिड़काव करना है। कितना, पाँच से लेकर छः दिन अगर आप लोग तराई करेंगे तो यकीन मानिए आपकी दीवारों को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। ये जो लोग कहता है ना कि भैया पापड़ी बन के निखर रहा है, भैया वो कुछ भी नहीं, एक सही रेशियो पर आपने White Cement और फेविकॉल को एक, एक तो मिक्स नहीं किया और दूसरा अच्छे से पानी का छिड़काव नहीं किया। अगर आप लोग सात, पाँच से लेकर छः दिन अच्छे से दीवारों को White Cement के ऊपर तराई कर देंगे तो यकीन मानिए कोई माई का लाल ये नहीं कह सकेगा कि भैया हमारे White Cement पर ये ये प्रॉब्लम है। भैया प्रॉब्लम इसलिए आता है क्योंकि आपको, आपने पानी को, पानी का छिड़काव नहीं करता है दीवारों पर। I hope दोस्तों इस वीडियो पर आपको जानकारी मिल चुका होगा। कोई भी अगर सवाल है तो हमें करें कमेंट, आपके सवाल का जवाब जरूर देंगे।